नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। सो डीआरडीओ के लिए एक थोड़ी सी अनफॉर्चुनेट न्यूज सामने आई है। CAG की रिसेंटली पब्लिश करी गई रिपोर्ट में डीआरडीओ की वर्किंग के अंदर कई सारी irregularities को पेश किया गया है। आप यहां पे देख सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स ने इस न्यूज को हाल ही में पब्लिश किया। दिसंबर 22 की यह खबर है। 58% of construction work in DRDO not completed on time between 2014 to 2019। ये रिपोर्ट CAG के द्वारा पब्लिश करी गई है। जस्ट पिछले महीने की ही बात थी, डीआरडीओ के ऊपर एक काफी बड़ा सवाल उठाया गया था कि डीआरडीओ के जो 80 रिसर्च पेपर्स हैं उनकी फ्लैगिंग करवाई गई थी by the international scientific community, क्योंकि उसमें गलत इमेजेस का इस्तेमाल किया गया था। नाउ डीआरडीओ के ऊपर एक और मुसीबत सामने आई है जिसमें CAG ने ही उनके काम के ऊपर काफी सारे सवालों को उठा दिया है। बात करेंगे इस रिपोर्ट की क्या-क्या फाइंडिंग्स हैं, ऑल्सो बात करेंगे कि इस पर्टिकुलर फाइंडिंग्स के चलते डीआरडीओ का काम किस तरीके से इंपैक्ट हुआ है। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग Unacademy ऐप, ऐप पे मुझे जुड़ना ना भूलें using this particular handle Anirudh fifteen A. Right, so as you can see, CAG ने यहां पर कई सारी irregularities को हाईलाइट किया है। सबसे पहली इरेगुलरिटी जो कि हमारी हेडलाइन भी थी वो ये है कि around 58% of the total construction work in the DRDO was not completed within the original schedule between 2014 and 2019। ये वाली रिपोर्ट सामने आई है। इनफैक्ट केवल इतना ही नहीं, इन्होंने ये भी कहा कि 38 साइंटिस्ट ऐसे थे जो कि डीआरडीओ के ही अंदर कंस्ट्रक्शन वर्क्स के डिपार्टमेंट के अंदर उनकी पोस्टिंग करवाई गई थी, लेकिन इस चीज के लिए अप्रूवल उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से नहीं लिया था। यानी कि जो पोस्टिंग्स और ट्रांसफर्स का मामला है उसको लेकर भी सवाल उठाए गए हैं। इनफैक्ट डीआरडीओ ने एक काफी जो काफी लंबे टाइम से चलती आ रही प्रॉब्लम, उस चीज को भी CAG ने यहां पे हाईलाइट किया है। The core activity of DRDO is research and development of technologies which are required for the armed forces. लेकिन आयरॉनिकली यहां पर क्या है कि इनके पास काफी ज्यादा डेफिशिएंसी है of 180 scientist in the defence research and development scientist cadre. जो इनका जो कैडर होता है डीआरडीएस का, उसी के अंदर केवल 180 साइंटिस्ट की कमी देखने को मिली है। इनफैक्ट इसी साल की बात है, फरवरी में पार्लियामेंट्री पैनल ने रिपोर्ट पर पेश करी थी कि डीआरडीओ की जो करंट मैन पावर है वो तो काफी ज्यादा इनसफिशिएंट है for the R and D projects, और इसीलिए हम कभी-कभी देखते भी हैं कि जो हमारी चीजों की डिलीवरी होनी चाहिए वो सही टाइम पे नहीं होती है। The percentage of scientist in DRDO is 30% of the total strength of DRDO. The committee notes that the current man power is grossly insufficient for the R and D projects. इस पूरी की पूरी इरेगुलरिटी के चलते CAG ने यहां पर यह कहा है, the purpose of having a dedicated R and D establishment for planning and execution of time bound work DRDO works was not fully met, क्योंकि 58% वर्क जो है वो यहां पे पूरा नहीं हो पाया था। इनफैक्ट इन्होंने ये भी कहा कि जो यहां पर कंप्लीट वर्क पूरा हुआ है within the original schedule, it declined from 47.09% in 2016-17 to 36.53% in 2018-19। की जितना काम आपको दिया गया था, जितना काम पूरा हो रहा है, वो 16-17 के वर्ष में तो आपने 47% काम पूरा किया, लेकिन 18-19 के वर्ष में आपने 36.53% के आसपास काम को ही पूरा किया। और ये सारी की सारी चीजें इसीलिए हो रही हैं because आपके पास मैन पावर की अवेलेबिलिटी नहीं है और because आप जो यहाँ पे साइंटिस्ट हैं उनको सही जगह पे पोस्टिंग नहीं करवा रहे हो। इनफैक्ट इन्होंने एक बहुत बड़ा मुद्दा यहाँ पे रेस किया है और ये मुद्दा आई सपोज uh, हमारे कई सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में देखने को मिलता है। इन्होंने कहा DRDO does not have the standards for assessing the requirement of guest houses. इन्होंने ये कहा है कि डीआरडीओ बिना सोचे समझे गेस्ट हाउसेस की कंस्ट्रक्शन को करवा रहा है। इन्होंने क्या कहा कि डिफेंस सर्विसेज में क्या होता है कि ऑफिसर्स मेस को तभी बनाया जाता है जब एक पर्टिकुलर ऑथोराइज स्ट्रेंथ वहां पर होनी चाहिए। अगर वो स्ट्रेंथ होगी तब जाके मेस को बनाया जाएगा। लेकिन CAG की ऑडिट ने क्या ऑब्जर्व किया that the occupancy in 53 out of 128 guest houses was less than 20% during the period from 2014-15 2018-19 की पिछले पांच सालों में जो 128 गेस्ट हाउसेज डीआरडीओ के द्वारा यहां पे स्थापित किए गए हैं उसमें 53 में से केवल 20% के आसपास ऑक्यूपेंसी थी। तो आपने इतने सारे गेस्ट हाउस क्यों बनाए हैं? इतना ही नहीं, इन्होंने ये भी यहां पे हाईलाइट किया है कि एक ऐसा स्टेशन था जहां पर ऑलरेडी तीन गेस्ट हाउस बनाए हुए थे जिसकी ऑक्यूपेंसी मात्र 11 टू 42% के अंदर घूम रही थी, वहां पर भी डीआरडीओ के द्वारा दो और गेस्ट हाउसेस को स्थापित करवाया गया है। तो ये वाले सवाल डीआरडीओ के ऊपर सीधे सीधे रूप से उठाए गए हैं that you have to explain why are you constructing the new houses, new guest houses, जब ऑलरेडी आपके पास इतने सारे गेस्ट हाउसेज अवेलेबल करवाए गए हैं। सो ये कुछ irregularities हैं जो कि CAG ने डीआरडीओ के वर्किंग के अंदर निकाली हैं। CAG की और कई सारी रिपोर्ट सामने आई हैं, आप देख सकते हैं। CAG report reveals railway is window dressing their efforts to show the better financial health. इसके बाद CAG ने एक और रिपोर्ट पब्लिश करी है जो ये दिखाती है कि सेंट्रल पीएसयूज को लगभग सैंतालीस सौ अस्सी करोड़ के लॉसेस झेलने पड़े हैं। उसके बाद इन्होंने रियल एस्टेट को लेकर भी एक रिपोर्ट सामने पेश करी है जिसमें उन्होंने बताया है that Noida authority irregularities led to losses worth over rupees 5500 crore. तो ये कई सारी रिपोर्ट सामने आई हैं, but the most shocking definitely is the DRDO report, because DRDO को काफी सारे लोग ऐसा काफी प्रेस करते हैं, काफी उसकी तरफ देखते हैं कि डीआरडीओ नई नई तकनीकें सामने लेकर, लेकिन डीआरडीओ के ही अंदर से जब इस तरह की न्यूज सामने आती है तो डेफिनेटली काफी अनफॉर्चुनेट मानी जाती है। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग अपनी यूपीएससी की तैयारी को Unacademy से करना चाहते हैं तो ये वाले प्राइस में आपको ये वाला पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। इसमें भी आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इसमें आपको ANIUPSC कोड इस्तेमाल करने में ये सारे के सारे फायदे भी मिलने वाले हैं। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन एंड बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये लेटेस्ट प्राइसेस हैं जो कि आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, तो जल्दी कीजिए और इस Subscription को परचेज कर लीजिए। साथ ही में ये लेटेस्ट बैचेस हैं जो कि आपके लिए अवेलेबल कराए जाएंगे। ट्वेंटी दिसंबर को शुरू होने वाले हैं। बाईस और तेईस के विद्यार्थियों के लिए अलग रूप से बैचेस को शुरू करवाया जाएगा। इसके साथ में इस रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है कॉम्बैट में, जिसमें you have to use the referral code ANIUPSC so that आपको स्कॉलरशिप मिल सके। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.